Hello friends, welcome back to own channel stock market funda में। अब मेंबर्स ध्यान से सुनना कि यहाँ पे एक्सपायरी में निफ्टी कहाँ तक जा सकता है, क्या निफ्टी बाउंस बैक करेगा या ऑल फॉल करेगा। और मेंबर्स मैं कुछ बताना चाहूँगा पार्ट टू के अंदर कि यहाँ पे क्या निफ्टी अंडर वैल्यूड हो चुका है, क्या निफ्टी की पीई यहाँ पे बहुत कम हो चुकी है। क्योंकि दोस्तों माना यह जा रहा है कि यहाँ पे अभी जो क्रैश है, मेंबर्स सुनना, अभी जो आपको फॉल दिखाई दे रहा है निफ्टी में, वो शायद ये कंसीडर कर रहे हैं कि यहाँ पे निफ्टी की पीई यहाँ पे अंडर वैल्यूड हो चुकी है। ठीक है, तो चांसेस है कि मार्केट में यहाँ पे ओवरसोल्ड हो चुके हैं और मार्केट में बड़ा पुल बैक आ सकता है। ठीक है, तो जो रिटेल निवेशक है मेरे हिसाब से पैनिक बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, मार्केट बहुत जल्दी अपसाइड ट्रेंड ले सकता है। ओके, और यहाँ पे मेंबर्स बहुत सारे लोगों की क्वेरीज आ रही है, फिर यहाँ पे क्वेरीज कुछ शॉर्ट आउट जरूर करेंगे। और मेंबर्स एक बात ध्यान में रखिएगा, जिन लोगों ने मेल्स किए हैं उनका जो रिस्पॉन्ड होता है, ठीक है, हम लोग यहाँ पे कम से कम एक से दो दिन लगते हैं यहाँ पे रिस्पॉन्ड करने के लिए, तो ध्यान में रखिएगा मॉर्निंग में मेल करते हैं तो दोपहर तक आंसर नहीं मिलेंगे आपको, यहाँ पे पॉसिबल नेक्स्ट डे को आंसर मिलेंगे। और टेंशन मत लीजिएगा, आप जब भी ऐड होंगे नेक्स्ट डे से आपकी सर्विस स्टार्ट होगी। ओके, फटाफट मुद्दे पे आते देखिए सर निफ्टी का ट्रेंड कैसा रह सकता है, निफ्टी कहाँ तक जा सकता है। तो मैं बस ध्यान में क्या रखना है आप लोगों को, निफ्टी निफ्टी आज काफी वॉलेटाइल था, लास्ट मोमेंट पे निफ्टी में नीचे के लेवल से पुल बैक आता हुआ दिखाई दिया, जो काफी तक पॉजिटिव हो जाता है। ठीक है, तो निफ्टी का मेंबर्स दो दिन का सपोर्ट देखने जाए तो यहाँ पे 16,470 का है, अगर 16,470 ब्रेक करता है तो निफ्टी और फॉल कर सकता है। ठीक है, तो आपको ध्यान में क्या रखना है, निफ्टी यहाँ पे काफी इंपॉर्टेंट सपोर्ट पे ट्रेड करता हुआ दिखाई दिया, अगर ये ब्रेक हुआ तो निफ्टी यहाँ पे थोड़ा और फॉल कर सकता है। ओके, अगर एडजस्ट निफ्टी देखने जाए तो एडजस्ट निफ्टी गैप डाउन की पॉसिबिलिटी बता रहे हैं, 16,571 तक यहाँ पे निफ्टी गैप डाउन ओपन हो सकता है। लेकिन अगर डाउ जोन्स देखने जाए तो डाउ जोन्स प्लस साइड पे है। ओके, लेकिन दोस्तों अभी ध्यान से सुनना, मार्केट कल यहाँ पे मान लो गैप अप ओपन होता है तो खरीदना मत, ठीक है, मार्केट यहाँ पे अपर लेवल पे अभी भी सेलिंग प्रेशर फेस कर रहा है। ठीक है, तो आपको बेस्ट ट्रेड कब मिलेगा, जब मार्केट गैप अप ओपन होगा तब आपको बेस्ट ट्रेड मेरे हिसाब से मिल सकता है, क्योंकि मार्केट बाद में फॉल कर सकता है। ठीक है, तो एक्सपायरी में क्या करना है आपको, अपसाइड पे अगर गैप अप ओपन होता है तो आपको शॉर्ट सेल आराम से मिल सकते हैं। अगर गैप डाउन ओपन हुआ तो मेरे भाई वॉलेटाइल आपको दिखाई देगा, जैसे कि आज वॉलेटाइल दिखाई दिया, एक अप ट्रेंड बनाने की कोशिश की फिर फॉल कर गया, और यहाँ पे जैसे ब्रेकडाउन आपको दिखाई देता है, जैसे कि आप देखो सी यहाँ पे पांच मिनट का चार्ट है, निफ्टी ने यहाँ पे लो तोड़ा, ओके, उसके बाद साइडवेज गया और यहाँ पे फिर लो तोड़ा, ठीक है, फिर यहाँ से शार्प रिकवरी आई। तो दोस्तों काफी वॉलेटाइल है, तो बहुत सारे लोग यहाँ पे ट्रेड करते हैं, पोजिशनल थोड़ा होल्ड करते हैं कि भाई और फॉल करेगा और फॉल करेगा, 16,480 ब्रेक कर दिया तो यहाँ पे 16,450 आएगा, नहीं आएगा। ठीक है, क्यों नहीं आएगा, क्योंकि मार्केट में कंटिन्यूअसली न्यूज फ्लो यहाँ पे कंटिन्यू है, वो ध्यान में रखिए।
ओके, तो ये दोस्तों लॉजिक समझना है, मार्केट में वॉलेटिलिटी टोटली दिखाई दे रही है, तो पोजीशन पकड़ के मत बैठना, छोटा सा ट्रेड लो, 20-30 पॉइंट का मोमेंटम दिखे, trade profit book and exit, पकड़ के नहीं बैठना है, वो ध्यान में रखिए। क्लियर? अगली बात हो जाती है, अब मैं बस मान लो यहाँ पे कल गैप अप ओपन होता है, डाउ जोन्स की वजह से गैप अप ओपन हो जाता है, तो शॉर्ट कहाँ पे करना है? शॉर्ट करना है यहाँ पे सिक्सटीन, सेवन सिक्सटी के आसपास, ठीक है। मैं इसको थोड़ा प्रॉपर कर लेता हूँ, यहाँ पे सोलह हजार सात सौ साठ, सोलह हजार आठ सौ के आसपास ये एक बड़ा रेजिस्टेंस है। अगर यहां तक यहाँ पे मार्केट आता है तो आप यहां से शॉर्ट कर सकते हैं, लेकिन वेट कीजिएगा, छोटा सा स्टॉप लॉस रखिएगा सिक्सटीन एट थर्टी का। अगर सिक्सटीन एट थर्टी ब्रेक हो जाता है तो आपको यहाँ पे एग्जिट कर लेना है, अपनी शॉर्ट पोजीशन से पकड़ के नहीं बैठना है, वो ध्यान में रखिए। ओके, तो लॉजिक क्या होना चाहिए, गैप अप में आप शॉर्ट कर सकते हैं, वो ध्यान में रखिए, क्योंकि मार्केट में ट्रेंड नेगेटिव है, एक्सपायरी है, मार्केट फॉल कर सकता है, ठीक है। सेकंड हो जाता है दोस्तों कि स्टेबल ओपन होते हैं तो सर क्या करना है मेरे भाई, स्टेबल में गैप डाउन में कुछ मत करना, सीरियसली बोलना चाहूंगा, मार्केट में वॉलेटिलिटी रह सकती है। ओके, सिर्फ ध्यान में रखना है कि गैप डाउन ओपन होगा, मान लो एक से दो परसेंट गैप डाउन ओपन होता है, सोलह हजार चार सौ के आसपास ओपन होता है, तो नीचे के लेवल से खरीदारी आ सकती है, ठीक है। तो मैं दोस्तों सीरियसली बोलना चाहूंगा कि जैसे कि मैंने आपको कल के वीडियो में बताया था कि मैं निफ्टी में ट्रेड नहीं करूंगा, हम लोगों ने भी आज यहाँ पे कोई ट्रेड निफ्टी में प्रोवाइड नहीं किया था, और मैं आज भी यहाँ पे कल भी, ठीक है, एक्सपायरी में भी हम लोग ट्रेड नहीं करने वाले हैं, बहुत वोलेटाइल है। अगर आप मुझसे पूछे तो आप भी अगर इंटरेस्टेड है ट्रेड अवॉइड कर सकते हैं निफ्टी बैंक निफ्टी में और स्टॉक ले सकते हैं, ठीक है। जो यहाँ पे मैंने कल आपको प्रोवाइड किया था रिलायंस का स्टॉक, वो ऊपर चला गया, एम एन एम यहाँ पे इंट्राडे ब्रेक किया तो यहाँ पे शॉर्ट हो गया, ठीक है। कल का जो लो था वो ब्रेक किया था, आराम से शॉर्ट किया हमारे मेंबर्स ने, और उसने मेरे को एक स्क्रीनशॉट भी भेजा था, फ्यूचर शॉर्ट किया था, ठीक है। तो आपको ध्यान में क्या रखना है, जो लेवल्स बोल रहा हूं अगर ब्रेक हो जाता है तो वहां पे आप ट्रेड कर सकते हैं। क्लियर? ये दोस्तों लॉजिक होना चाहिए। बैंक निफ्टी की बात करने जाए तो यहाँ पे bank Nifty members, bank Nifty भी टोटली वॉलेटाइल है, ठीक है। अगर पूछने जाए कि सर बैंक निफ्टी में वीकनेस और बढ़ सकती है, डेफिनेटली यस और बढ़ सकती है, क्योंकि मार्केट में जो वीक ट्रेंड चल रहा है वो बैंक निफ्टी है और स्टील सेक्टर पॉजिटिव में जा रहा है, ठीक है। तो बैंक निफ्टी को शॉर्ट करना सबसे ज्यादा इजी हो जाता है अगर आप मुझसे पूछे तो, ठीक है। बैंक निफ्टी में अगर आपको लगता है कि यहाँ पे ज्यादा शॉर्ट है, ठीक है, ज्यादा फॉल करे तो वहां पे ज्यादा ट्रेड कीजिए। जो भी इंडेक्स सबसे फास्ट मूव करता है, बैंक निफ्टी या निफ्टी, दोनों में जहां पे आपको ज्यादा परसेंटेज दिखाई देते हैं, even down side even up side, वहां पे आप ज्यादा ट्रेड कर सकते हैं। ये लॉजिक समझ में आ रहा है, ठीक है।
अब अगर यहाँ पे बात करनी चाहिए बैंक निफ्टी के लेवल्स के बारे में कि सर कल यहाँ पे कौन से लेवल पे ट्रेड कर सकते हैं, ठीक है। अगर ट्रेड करना है सर तो कैसे ट्रेड किया जाए, कौन से लेवल पे हम लोग ट्रेड करें। तो मेंबर्स मैं बताना चाहूंगा कि बैंक निफ्टी का रेजिस्टेंस क्लियर कट दिखाई दे रहा है। आज का हाई क्रॉस करने की बिल्कुल भी कोशिश नहीं की है बैंक निफ्टी ने, ठीक है। इसको थोड़ा सा रिमूव कर लेते हैं ताकि आपको प्रॉपर दिखाई दे। लेकिन बैंक निफ्टी ने काफी अच्छा रिबाउंड किया लास्ट मोमेंट पे। अब ये दोस्तों ध्यान में ये रखना है कि 35,600 का रेजिस्टेंस है, तो अगर कल ये स्टेबल ओपन होता है, ये लेवल ब्रेक कर लेता है तो एक चांसेस, एक मोमेंटम आ सकती है फॉर three five, thirty five thousand eight hundred तक यहाँ पे बैंक निफ्टी जा सकता है। क्योंकि दोस्तों लास्ट मोमेंट पे जो रिकवरी है ये क्लियर कट इंडिकेशन है कि यहाँ पे वॉल्यूम्स या तो खरीदारी आती हुई दिखाई दी है, ठीक है। तो बैंक निफ्टी को स्पेशली फोकस जरूर करना है। बैंक निफ्टी में काफी वॉल्यूम्स आ रहे हैं, काफी ओवरसोल्ड दिखाई दे रहा है, लेकिन यहाँ पे अगर ये लेवल ब्रेक करते हैं तो मोमेंटम थोड़ी बहुत आ सकती है, ठीक है। लेकिन अभी भी बोलना चाहूंगा Nifty bank Nifty totally weak है, ऐसा मत समझिएगा कि बैंक निफ्टी निफ्टी यहाँ पे पॉजिटिव हो चुका है। वीकनेस है, अगर कुछ भी और नेगेटिव हुआ तो मार्केट और भी फॉल कर सकता है, ठीक है। हालांकि बैंक निफ्टी ने रिसेंट लो ब्रेक करने की जरूर कोशिश की, जैसे कि आप देख सकते हैं 35,000, लेकिन जैसे ही ब्रेक किया फिर से रिकवर बैंक निफ्टी ने कर लिया। तो फोकस कीजिएगा कि बैंक निफ्टी में अभी भी वीकनेस क्लियर कट दिखाई दे रही है, ओके। तो ये लॉजिक मेंबर्स आप जरूर ध्यान में रख सकते हैं, बैंक निफ्टी में अभी भी वीकनेस है। अगर सर यहाँ पे गैप डाउन ओपन हुआ तो क्या, और गैप अप में ऐसी गैप अप में क्लियर कट शॉर्ट करने, क्योंकि मार्केट का सेंटीमेंट अभी भी नेगेटिव है, तो गैप अप में वेट कीजिएगा, जैसे ही रिवर्सल आता है टॉप साइड पे वहां पे आप शॉर्ट कर सकते हैं, ठीक है। हमेशा ध्यान में रखिए कि अगर ऊपर से फॉल करना है ना मार्केट को, सी ध्यान से देखो मेंबर्स, समझो मार्केट को अगर फॉल करना है ना, ठीक है, तो वो टॉप साइड पे थोड़ा टाइम स्पेंड करेगा, ठीक है, टाइम स्पेंड करेगा, लेकिन जैसे ही टाइम ब्रेक करेगा, मान लो यहाँ पे आधे एक घंटे के बाद यहाँ पे स्टॉक में फॉल आया, निफ्टी बैंक में फॉल आया, तो ये जो कंसोलिडेशन के नीचे जाता है वहां पे आप शॉर्ट कर सकते हैं, ओके। ये दोस्तों लॉजिक ध्यान में रखना है, बैंक निफ्टी में अभी भी वीकनेस है, ये आप ध्यान में रख सकते हैं। सर गैप डाउन में बेचे क्या? आ, मेरे भाई कल मा-, आज मार्केट काफी वॉलेटाइल था, ठीक है, कल मार्केट ट्रेंडिंग भी हो सकता है, लेकिन न्यूज के बेसिस पर अभी कहना मुश्किल हो जाता है कि ट्रेंडिंग है, ठीक है। लेकिन मुझसे पूछे तो मार्केट में क्लियर कट वीकनेस है और गैप डाउन ओपन होगा तो बैंक निफ्टी में मेरे हिसाब से और वीकनेस आ सकती है। तो निफ्टी शायद सपोर्ट लेगा गैप डाउन में, ठीक है, लेकिन मेरे हिसाब से बैंक निफ्टी इतना जल्दी सपोर्ट नहीं लेगा, वो ध्यान में रखिए, ओके। तो क्लियर कट हो जाते मेंबर्स, मैंने आपको ये समझा दिया है कि गैप अप में आपको शॉर्ट करना है। निफ्टी गैप डाउन ओपन होते तो साइड साइडवेज चला जाएगा, साइडवेज तो थोड़ा पॉजिटिव, ठीक है, लेकिन बैंक निफ्टी थोड़ा वीक रह सकता है, वो फोकस आप कर सकते हैं। और अगर स्टेबल ओपन होता है तो मेरे हिसाब से बैंक निफ्टी में ट्राई कर सकते हैं, लेकिन ट्राई कीजिएगा हाफ क्वांटिटी के अंदर या सिंगल लॉट के अंदर, या अवॉइड कर सकते हैं, डन। तो ये लॉजिक कल के लिए दोस्तों आपको रखना है। अब फटाफट बात करनी चाहिए यहाँ पे इंट्राडे स्टॉक्स के बारे में। सबसे पहला मेंबर्स यहाँ पे इंट्राडे स्टॉक हो चुका है टाइटन का स्टॉक। मेंबर्स मैंने यहाँ पे वॉल्यूम्स देखे हैं, यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट दिखा है, काफी स्ट्रॉन्ग ओपन इंटरेस्ट बना है, काफी स्ट्रॉन्ग बिल्डअप, लॉन्ग बिल्डअप होते हुए दिखाई दिया है। स्टॉक ने एक रेंज ब्रेक की है, आज फॉलिंग मार्केट के अंदर भी टाइटन पॉजिटिव जाता हुआ दिखाई दिया है। चांसेस है कि जैसे आज का हाई ब्रेक करता है स्टॉक में मोमेंटम आ सकती है। तो आपको क्या करना है, वेट एंड वॉच करना है जब तक आज का हाई क्रॉस नहीं हो जाता। जैसे 2605 ब्रेक तो स्टॉक में मोमेंटम आ सकती है, स्टॉक और ऊपर जा सकता है। तो स्टॉक को फोकस कीजिए, स्टॉक यहाँ पे मोमेंटम अपसाइड पे कर सकता है। इवन एमएससीडी पॉजिटिव है, आरएसआई पॉजिटिव बुलिश है, तो शायद स्टॉक में एक मोमेंटम आ सकती है। सेकेंड यहाँ पे स्टॉक हो चुका है यहाँ पे मारुति का स्टॉक। मेंबर्स जैसे ही मारुति यहाँ पे ब्रेकडाउन करेगा, ठीक है, आज काफी शार्प सेलिंग थी, आरएसआई एमएससीडी टोटली नेगेटिव दिखाई दे रहा है, ठीक है, काफी शार्प सेलिंग थी। चांसेस है कि अगर ये आज का लो टूटता है तो डेफिनेटली ये और नीचे जा सकता है, क्योंकि मैंने दोस्तों देखा है ओपन चेन इंटरेस्ट काफी स्ट्रॉन्ग बिल्डअप हुआ है, शॉर्ट बिल्डअप काफी हो चुके हैं, तो स्टॉक में और गिरावट आ सकती है। तो एक से डेढ़ परसेंट के लिए स्टॉक को डेफिनेटली शॉर्ट कीजिए। लेकिन मेंबर्स मैं बहुत सारे लोगों को देख रहा हूँ स्टॉक ब्रेकडाउन करता भी नहीं है और वहां पे शॉर्ट कर लेते हैं। मेरे भाई जल्दबाजी के अंदर मत करो, सीरियस नोट में बोलना चाहूंगा, जल्दबाजी के अंदर ऐसे शॉर्ट मत करो, ठीक है। लेवल देखो, लेवल अगर ब्रेक होता है तो आप शॉर्ट करना है, वरना शॉर्ट बिल्कुल भी मत करना। तीसरा यहाँ पे स्टॉक यहाँ पे हो चुका है डॉक्टर रेड्डीज का स्टॉक। मेंबर्स प्रॉपर ब्रेकडाउन दिखाई दे रहा है, चार, फोर थाउजेंड का लेवल वन शॉट में ये ब्रेक हुआ है, चांसेस ये और फॉल कर सकता है। डॉक्टर रेड्डीज को फोकस कीजिए, ठीक है। स्टॉक में क्लियर कट ब्रेकडाउन है, अगर ये और ब्रेक करता है स्टॉक और फॉल करता है, three, three thousand eight twenty five आज के लेवल ब्रेक करता है, स्टॉक में क्लियर कट फॉल आ सकता है। स्टॉक को फोकस रखिए, क्लियर कट ब्रेकडाउन है स्टॉक में। और आखिरी मेंबर स्टॉक हो चुका है GNFC का स्टॉक। मेंबर्स काफी स्ट्रॉन्ग बिल्डअप हुआ है, लॉन्ग बिल्डअप होते हुए दिखाई दिया है स्टॉक। हालांकि ऊपर के लेवल से थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग की है, आप देख सकते हैं, लेकिन अगर ये गैप अप ओपन होता है, लेवल ब्रेक करता है 592, तो स्टॉक में खरीदारी कर सकते हैं। एक से डेढ़ परसेंट के लिए स्टॉक और ऊपर जा सकता है, ठीक है। तो मेंबर्स चार स्टॉक है, दो डाउन साइड पे है, दो अप साइड पे है, डेफिनेटली फोकस कीजिए, कल एक मोमेंटम ट्रेड आपको मिल सकता है। क्लियर? होप मेंबर्स आज के वीडियो समझ में होगा, वीडियो पसंद आया होगा। और मेंबर्स अगर व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करना चाहते हैं, छोटी सी पेड मेंबरशिप लेना चाहते हैं, तो पेड आप मेंबरशिप भी ले सकते हैं, ठीक है। पूरी पेड मेंबरशिप की डिटेल मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी प्रोवाइड की है, कमेंट में भी प्रोवाइड की होगी और टेलीग्राम के अंदर भी प्रोवाइड की होगी। आप छोटी सी पेड मेंबरशिप लेके हमारे कॉल्स चेक कर सकते हैं।
या तो पाँच महीने की फ्री मेंबरशिप भी ले सकते हैं, लेकिन आपको ये ध्यान में रखना होगा कि हमारी लिंक से आपको Demat अकाउंट ओपन करना होगा। आप अपने फैमिली मेंबर्स के भी Demat अकाउंट ओपन कर सकते हैं, ठीक है। और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी लिंक होगी और यहाँ पे कमेंट में भी लिंक होगी। तो आप जीरोधा के अंदर अपस्टॉक्स, Angel BROKING या PAYTM MONEY किसी में भी Demat अकाउंट ओपन कर सकते हैं। चारों चारों बहुत ही बेस्ट है इंडियन शेयर मार्केट में Demat अकाउंट, तो आप डेफिनेटली ट्राई जरूर कर सकते हैं। ओके, मिलते हैं मेंबर्स अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।